जय श्री कृष्ण। आज मैं आपको पुत्रदा एकादशी की कहानी इस वीडियो के माध्यम से सुनाने वाला हूँ। भविष्य उत्तर पुराण में भगवान श्री कृष्ण तथा महाराज युधिष्ठिर के संवाद में पुत्रदा एकादशी के महात्म्य का हमें वर्णन मिलता है। महाराज युधिष्ठिर ने पूछा, हे श्री कृष्ण, कृपा करके मुझे पौष मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी का वर्णन करें। उस व्रत की विधि क्या है तथा कौन से देवता की पूजा की जाती है? भगवान श्री कृष्ण ने कहा, जगत कल्याण के लिए इस एकादशी का वर्णन मैं करूँगा। अन्य एकादशी की तरह इस एकादशी को भी व्रत करें। इसे पुत्रता कहते हैं। सब पापों को हरने वाली यह सर्वोत्तम तिथि है। कामना तथा सिद्धि को पूर्ण करने वाले भगवान तथा तिथि के अधिदेवता है। पूरे त्रिलोक में यह सबसे उत्तम तिथि मानी गई है। अब मैं आपको पुत्रदा एकादशी की जो कहानी वो सुना रहा हूँ। एक दिन घोड़े पर सवार होकर महाराज सुकेतुमान गहरे वन में चले गए। पुरोहित और दूसरे लोगों की इसकी कल्पना नहीं थी। पशु पक्षियों से भरे इस गहरे वन में महाराज भ्रमण कर रहे थे। दोपहर होते ही महाराज को भूख और प्यास लगी। जल की तलाश में महाराज इधर उधर घूम रहे थे। पूर्व जन्म में पुण्य से उन्हें एक जलाशय दिखाई दिया। उस जलाशय के पास एक मुनि का आश्रम था। उनके शुभ शकुन होने लगे। उनकी बाईं आंख और बायां हाथ फड़कने लगा। शुभ घटना की आशा में राजा आश्रम में गए। उन्हें देखकर राजा को बहुत प्रसन्नता हुई। घोड़े से उतरकर राजा ने सभी मुनियों को प्रणाम किया। तब उन मुनियों ने कहा, हे राजन, हम आप पर प्रसन्न हैं। राजा ने कहा, हे मुनिगण, आप कौन हैं? आपके नाम क्या है? आप यहाँ पर किस उद्देश्य से एकत्रित हुए हैं? कृपया हमें सत्य बताइए। मुनि ने कहा, राजन, हम विश्वदेव हैं। आज से आने वाली पांचवी तिथि से माघ मास प्रारंभ होगा। आज पुत्रदा एकादशी है।
जो कोई भी यह एकादशी करता है उसे पुत्र की प्राप्ति अवश्य होती है। राजा ने कहा, विश्व देवगण, अगर आप मुझ पर प्रसन्न है तो मुझे कृपया पुत्र प्राप्ति हो। मुनि ने कहा, राजन, आप पुत्रदा एकादशी है, आज आप इसका पालन करें। भगवान केशव के प्रसाद रूप में आपको पुत्र प्राप्ति अवश्य होगी। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, हे युधिष्ठिर, इस प्रकार मुनियों के कहने पर राजा ने एकादशी का व्रत किया और द्वादशी को व्रत संपूर्ण करके मुनियों का आशीर्वाद लेकर राजा वापस आया। उससे पस, उसके पश्चात रानी गर्भवती हुई और एकादशी के पुण्य से राजा को एक तेजस्वी पुत्र की प्राप्ति हुई, जिससे अपने उत्तम गुणों से अपने पिता के संतोष दिया। वह उत्तम प्रजा पालक था। इसलिए हे राजन, पुत्रता व्रत अवश्य करना चाहिए। जो कोई भी इस व्रत का पालन करता है उसे पुत्र की प्राप्ति होती है। वह मनुष्य स्वर्ग प्राप्त करता है। जो इस व्रत की महिमा पढ़ेगा, सुनेगा या कहेगा, उसे अश्वमेघ यज्ञ के फल की प्राप्ति होगी। तो ये मैंने आपको पुत्रदा एकादशी की कथा सुनाई है। इस तरह से सारे एकादशी की कथा मैं आपको इस चैनल के माध्यम से सुनाता हूँ। आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय श्री कृष्ण, राधे राधे।